हेलो दोस्तों, नमस्कार। Political Science लर्निंग में आप सभी का स्वागत है। हम लोग इंटरनेशनल रिलेशंस के PYQs कर रहे हैं। ये हमारे वीडियो का पार्ट सेवन है। एक से लेके पार्ट सिक्स तक की वीडियो अपलोड की जा चुकी है, जिसको आप लोग चैनल में जाकर देख सकते हैं। इन वीडियोज के माध्यम से हम लोग UGC NET political science exams में जो भी प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चंस आए हुए हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। इंटरनेशनल रिलेशंस के बाद अन्य यूनिट्स को भी हम लोग इसमें कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। पहला क्वेश्चन है, which of the following is a bureaucratic arm of European Union. इनमें से यूरोपियन यूनियन की ब्यूरोक्रेटिक आर्म किसको कही जाती है? The European Council, the European Commission, the Council या द यूरोपियन पार्लियामेंट। तो इसमें जो यूरोपियन कमीशन है, बी नंबर ऑप्शन, वो आपका यूरोपियन यूनियन का ब्यूरोक्रेटिक आर्म कहा जाता है। आइए देख लेते हैं इसका detail explanation. The correct answer होगा इसका the European Commission. The European Commission क्या है? एक एग्जीक्यूटिव ब्रांच है यूरोपियन यूनियन की। ये रिस्पॉन्सिबल है कोई भी न्यू लेजिस्लेशन आता है, इम्प्लीमेंटिंग यू यू के जो लॉज होते हैं, और साथ ही साथ इंटरनेशनल स्टेज पर यू को रिप्रेजेंट करने का काम भी द यूरोपियन कमीशन का होता है। तो यहाँ पर देख लेते हैं यूरोपियन यूनियंस के जो इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस हैं उसका क्या रोल है। पहला है यूरोपियन जो कमीशन है ये एग्जीक्यूटिव ब्रांच कहा जाता है। यूरोपियन काउंसिल जो है ये हाईएस्ट पॉलिटिकल बॉडी है। काउंसिल जो है वो लेजिस्लेटिव ब्रांच कही जाती है। और जो यूरोपियन पार्लियामेंट है ये डायरेक्टली इलेक्टेड बॉडी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who among the following reformulated the Hans Morgenthau's six principles of political realism from feminist perspective? तो फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव से इनमें से कौन थिंकर हैं जो हंस मॉर्गेंथाउ के जो रियलिस्ट रियलिज्म के छह प्रिंसिपल्स थे उनको फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव में लिखा है। पहला ऑप्शन है जुडिथ बटलर, फिर J N Tickner, Helen M Kislena Kinsella और बेटी फ्रीडन। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो है जे एन टिकनर। आइए देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन का। तो जे एन टिकनर एक फेमिनिस्ट इंटरनेशनल रिलेशंस की स्कॉलर्स हैं। इन्होंने gender nature of Indian international relations को लेके अपनी थ्योरी को लिखा है। इनकी जो बुक है वो जेंडरिंग वर्ल्ड पॉलिटिक्स है जो 2001 में आई। तो टिकनर ही ने क्या किया था, रिफॉर्मुलेट किया था जो हंस मॉर्गेंथाउ के six principles of political realism है उसको फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव से। इनका मानना था कि जो हंस मॉर्गेंथाउ के सिक्स प्रिंसिपल्स है वो मस्कुलाइंस व्यू वर्ल्ड व्यू पर आधारित है, जिसमें पावर्स को महत्व दिया जाता है, कंपटीशन को महत्व दिया जाता है, वायलेंस को महत्व दिया जाता है। लेकिन जे एन टिकनर कहती हैं कि जो फेमिनिस्ट अल्टरनेटिव होता है इसका मॉर्गेंथाउज के रियलिस्ट प्रिंसिपल्स का, वो है कोऑपरेशन। महिलाओं फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव में कोऑपरेशन होता है, केयर की जाती है एक दूसरे की, और तो साथ ही साथ नॉन वायलेंस का रास्ता अपनाया जाता है इंटरनेशनल रिलेशंस में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a non violent, not a violent non state actor. तो नॉन स्टेट एक्टर जिसमें कौन सा है ऐसा जो जो वायलेंट नहीं है वो पता करना है आपको। आईएसआईएस, बोको हराम, पीएलओ या हिजबुल्लाह। तो इसमें जो पीएलओ है, पीपल्स लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशंस, ये जो है आपका non not violent non state actor है। तो देख लेते हैं जो पीएलओ है ये नॉन वायलेंट ऑर्गेनाइजेशन है, इसको फाउंडेड किया गया था 1964 में। पीएलओ का जो गोल है ये इंडिपेंडेंट पैलेस्टाइन स्टेट के लिए कार्य करता है in the West Gaza, West Bank, Gaza Strip और ईस्ट जेरूसलम में। आईएसआईएस, बोको हराम और हिजबुल्लाह जो है ये सभी वायलेंट ऑर्गेनाइजेशन हैं। ये जो है तो वायलेंस का यूज करते हैं अपने गोल्स को अचीव करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which international agreement gave the first time legally binding on the reducing greenhouse emission of the countries. तो इनमें से कौन सा इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जो बाइंड, लीगली बाइंडिंग जो है तो एग्रीमेंट करता है ग्रीन हाउस गैस को एमिशंस को कम करने के लिए? Copenhagen 2009, Kyoto protocol 1997, Durban conference 2001 और रियो डी जेनेरो 1992, 1992। तो इसमें से जो क्योटो, क्योटो प्रोटोकॉल है आपका 1997 में आता है, यही केवल लीगली बाइंडिंग है, बाइंडिंग एग्रीमेंट है, बाकी कोई भी एग्रीमेंट लीगली बाइंडिंग एग्रीमेंट नहीं है। देख लेते हैं डिटेल एक्सप्लेनेशन। तो Kyoto Protocol was the first international agreement to commit the developed countries to legally binding target reducing greenhouse gas emission, यानी green house, green house gas emissions को लेकर लीगली बाइंडिंग एग्रीमेंट किया गया था इसमें। ये प्रोटोकॉल जो है तो 1997 में अडॉप्ट किया गया था और ये फोर्स में आया था 2005 में। इस प्रोटोकॉल के तहत जो सैंतीस इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज थी और यूरोपियन यूनियन था, इनको जो है तो ग्रीन हाउस गैस के एमिशन का टारगेट दिया गया था कि आपको रिड्यूस करना है 5% बिलो 1990, यानी 1990 के जो लेवल में ग्रीन हाउस गैसेस थे उससे 5% कम करना है over the period of 2008 to 2012 के बीच। बाकी जो अदर कॉन्फ्रेंसेस थे, जो कोपेनहेगन एकॉर्ड हो गया, डरबन कॉन्फ्रेंस हो गया या रियो डी जेनेरो कॉन्फ्रेंस, इनमें सभी ना ये जो है तो लीगली बाइंडिंग एग्रीमेंट नहीं हुए थे। ठीक, नेक्स्ट है, who is the largest G twenty investor country in India. G twenty जो कंट्रीज है, 20 कंट्रीज, उनमें से जो लार्जेस्ट इन्वेस्टर है इनमें से कौन सी कंट्री है? जापान, यूएसए, यूके या ब्राजील? तो जो इसमें लार्जेस्ट है वो यूके है, दूसरे नंबर पे यूएसए है। देख लेते हैं, तो यूनाइटेड किंगडम है largest G twenty investor country in India.
2022 के आंकड़े के अनुसार देखें तो यूएसए, यूके ने जो यूके की जो कंपनीज हैं वो 25 बिलियन डॉलर जो है तो इंडिया में इन्वेस्ट की है। इस प्रकार ये अगर एफडीआई के थ्रू देखें तो ला-, second largest source of FDI है। यूके जो है तो इन्वेस्ट करता है इंडिया में कई सेक्टर्स में, जैसे मैन्युफैक्चर, मैन्युफैक्चरिंग हो गया, फाइनेंशियल सर्विसेज हो गया और टेली कम्युनिकेशंस हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when diplomacy ends war begins, who said it? ये किसका स्टेटमेंट है कि when diplomacy ends war begin, जब डिप्लोमेसी समाप्त होती है तो युद्ध शुरू हो जाता है। Adolf Hitler, Napoleon Bonaparte, Hans Morgenthau या माओ जे तंग। तो ये स्टेटमेंट्स है एडोल्फ हिटलर के। देख लेते हैं, the quote when diplomacy ends war begin is often attributed to Adolf Hitler. Adolf Hitler जो था वो नाजी जर्मनी का लीडर कहा जाता है। ये उन्नीस सौ तिरानवे तैंतीस से लेके 1945 तक था, जब सेकंड वर्ल्ड वार शुरू हुआ था। ये उसी, इसी की वजह से सेकंड वर्ल्ड वार शुरू हुआ था, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल माना जाता है हिटलर। अब देख लेते हैं कुछ अदर कोट्स जो वार और डिप्लोमेसी से संबंधित है। हेनरी किसिंजर का देख लेते हैं, diplomacy is the art of saying nice thing, nice thing while doing nasty things. यानी डिप्लोमेसी जो है तो कहने में तो अच्छी चीजें हैं, लेकिन वो करती क्या है, बुरी है। नेक्स्ट जो कोटेशन है, war is the continuation of diplo politics by others mean, ये है कार्ल वॉन कॉल्जुएट्स का। Peace is not the absence of war but the presence of justice, ये स्टेटमेंट है मार्टिन लूथर किंग जूनियर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the mean by the term jus in bello. Jus in bello का क्या मतलब है? तो जस इन बेलो का मतलब होता है the just conduct of war. Detail explanation देख लीजिए, करेक्ट आंसर होगा जस्ट कंडक्ट ऑफ वार। तो जस्ट कंडक्ट ऑफ वार क्या है? कॉन्सेप्ट है जो डेवलप किया गया था फिलोसफर्स, थियोलॉजिकल्स और लीगल स्कॉलर्स के द्वारा ओवर द सेंचुरीज, है ना। इसमें जो है तो वार के टाइम में जो तो प्रिंसिपल, मोरल प्रिंसिपल्स की बात की जाती है कि कुछ मोरल प्रिंसिपल्स होते हैं जो युद्ध होता है उस समय भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the term flying V's got associated with which of the following association. जो फ्लाइंग वीज टर्म है ये किस एसोसिएशन से संबंधित है? ASEAN, SAARC, SCO, Shanghai Cooperation Organisation या ब्रिक्स से? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आसियान होगा। फ्लाइंग वीज जो टर्म है ये आसियान से संबंधित है। The, the term flying V's is associated with Association of South East Asian Nation. ये टर्म क्वाइन किया गया था Malaysian prime minister Mahathir Mohamad के द्वारा नाइनटीन नाइंटीज में, to describe the rapid economic growth of ASEAN country. जो आसियान कंट्रीज की रैपिड इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही थी उसको फ्लाइंग बीच उन्होंने कहा था। आसियान क्या है? आसियान एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसको फाउंड किया गया था 1966 में, 1967 में, याद रखिएगा। इट हैज 10 मेंबर, इसके 10 मेंबर हैं। कौन कौन से मेंबर कंट्रीज हैं इनके नाम भी आपको याद रखना है। Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, the Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। तो ये 10 कंट्री हैं, इनको याद रखिए, कहीं पूछा जाता है एग्जाम में तो आप लोग इसको सॉल्व कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India was re elected on executive board of which of the following UN bodies in 2017। 2017 में इनमें से किस एग्जीक्यूटिव बोर्ड का जो है तो मेंबर री इलेक्टेड हुआ था इंडिया यूएन के बॉडी में? तो ये है यूनेस्को। यूनेस्को में इंडिया जो है तो री इलेक्ट किया गया था तो 2017 में। तो correct answer is UNESCO. UNESCO was re elected the executive board of UNESCO in 2017। The election was held in 39th session of general conference. UNESCO में हुआ था, यूनेस्को पेरिस के फ्रांस में स्थित है, है ना। India receive 160 votes out of 185 votes जो कास्ट किए गए थे उसमें 164 वोट्स को रिसीव किया था इंडिया। यूनेस्को क्या है? यूनेस्को एक स्पेशलाइज एजेंसी है यूनाइटेड नेशंस की, जो रिस्पॉन्सिबल होती है प्रमोट करने के लिए एजुकेशन, साइंस, कल्चर और कम्युनिकेशंस को। ये था हमारा इंटरनेशनल रिलेशंस के PYQ का पार्ट 7 वीडियो। ये वीडियो आपको कैसे लग रहे हैं आप अपने कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताइए। साथ ही साथ आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जितने भी PYQs के एनालिसिस है वो आपको मिल सके। धन्यवाद, थैंक यू।